योगी सरकार के अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री लक्ष्मी नारायण ने कहा है कि शमशान हर शहर में बनेंगे और बराबरी से काम होगा।
योगी सरकार पूरे एक्शन में है। हमारे साथ हैं अल्पसंख्यक कल्याण मामलों के मंत्री चौधरी लक्ष्मी नारायण जी, जो कि वरिष्ठ मंत्री भी हैं। चौधरी साहब, जब चुनाव प्रचार चल रहा था, आपने कई बार मंचों से सुना होगा प्रधानमंत्री मोदी जी को भी कि शमशान कब्रिस्तान बहुत बड़ा मुद्दा था। इस पर आपकी क्या राय है, आपके विभाग का क्या फैसला होने जा रहा है, मैं वो जानना चाहता
देखिए, आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने ये कभी नहीं कहा कि ये कब्रिस्तान क्यों बन रहे हैं। उन्होंने ये कहा कि यदि कब्रिस्तान की बाउंड्री होती है तो शमशान की भी होनी चाहिए। भाई यही हमारा सिद्धांत है,
हूँ। कहने का मतलब ये है कि बराबरी का सिद्धांत हो।
बराबरी बराबरी का सिद्धांत होना चाहिए। इसलिए उन्होंने ये बात कही और हम भी यही कोशिश करेंगे एक बराबरी का ही सिद्धांत हो।
जैसे कि आपने देखा होगा कि जो बजट की कागज़ आई थी पिछले पांच सरकार में अखिलेश राज में, तो जितना पैसा शमशान को दिया गया था उससे तीन गुने से भी ज़्यादा कब्रिस्तान को दिया गया था। तो क्या यही परंपरा रहेगी, कुछ बदलाव होगा?
ये परंपरा क्यों रहेगी? हमारी तो सरकार का आदरणीय योगी जी का नारा है, सबका साथ सबका विकास, सब समान, न कोई अपना न कोई पराया है, तो सब अपने हैं। इसलिए किसी भी बात में कोई अंतर नहीं होना चाहिए, चाहे कोई समुदाय हो चाहे कोई व्यक्ति हो, सबका एक समान ही व्यवहार होना चाहिए, एक समान ही कानून होना चाहिए।
कई जैसे Lucknow या फिर वाराणसी जैसे बड़े शहरों में देखा होगा कि नदी किनारे एक तरीके से शमशान बना हुआ है, तो क्या सरकार कोशिश करेगी कि ऐसा अच्छा और बढ़िया शमशान बड़े शहरों में चाहे सभी शहरों में बने, आपकी सरकार की प्राथमिकता हो?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, हमारी ये प्राथमिकता होगी। लेकिन निश्चित रूप से देखिए, एक दिन वहाँ सबको जाना है, इसलिए वो जगह इतनी पवित्र होती है और उस पवित्र स्थल को अच्छा होना चाहिए। यही हमारा ध्येय है, यही हमारा उद्देश्य है।
चौधरी साहब कह रहे हैं कि शमशान और कब्रिस्तान चुनाव में बड़ा मुद्दा था जरूर, लेकिन किसी भी तरीके से हर जगह एक बराबरी की जैसी बात होगी। कैमरामैन प्रेम के साथ पंकज झा, ABP News, Lucknow.
अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री को आप सुन रहे थे कि हर शहर में शमशान बनेगा, ये कहा गया यूपी के अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री की तरफ से लक्ष्मी नारायण। जो शमशान कब्रिस्तान का मुद्दा हावी रहा था विधानसभा चुनावों के दौरान, उस पर उनके विभाग की राय ली पंकज झा ने और उनकी तरफ से कहा गया कि हर शहर में बनेंगे शमशान।
ये है ABP News, आपको रखे आगे।